Welcome life with Sultana kitchen. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सॉफ्ट और ये देखें अंदर तक से कुक हुए हुए और बहुत ही ज़बरदस्त से मैं पकौड़े बनाऊँगी और Pyaz Kay Pakoray होंगे, स्पंजी होंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं और बहुत ही आसान रेसिपी आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। घर के मसालों से तैयार होंगे और बहुत ही मज़े के लगेंगे मेरी चटनी के साथ। तो चलें स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो कप बेसन लिया है और इसके साथ में ले रही हूँ नमक हाफ़ टी स्पून, पिसी हुई लाल मिर्चें लिए मैंने हाफ़ टेबल स्पून और साबुत धनिया मैंने कूट लिया था वन टेबल स्पून भर के लिया है। हाफ़ टेबल स्पून मैंने ज़ीरा लिया है और वन टेबल स्पून भर के कूटी हुई लाल मिर्चें ली हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और ये सारी चीज़ें मैं शामिल करूँगी। दो कप मैंने बेसन लिया है और उसमें शामिल करूँगी और बहुत ही मज़ेदार मेरे ये पकौड़े बनेंगे और बहुत ही आसान तरकीब और घर के मसाले लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए इस तरकीब में और बहुत ही जायकेदार बनेंगे। और मैंने लिया है पुदीना। पुदीना मैंने एक गड्डी ली है और इसको मैंने वॉश करने के बाद कटिंग कर लिया था और ये शामिल कर देंगे। और इसी के साथ ही मैंने पाँच अदद हरी मिर्चें ली हैं और हरी मिर्चों को मैंने बारीक कटिंग कर लिया है, वो भी मैं इसके अंदर शामिल करूँगी। और प्याज मैंने मीडियम साइज़ की तीन लिए हैं और इसकी मैंने कटिंग कर ली है और ये भी मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी। और फिर इसको शामिल करने के बाद मैं अपने हाथों की मदद से इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी और इससे मिक्स करने से हमें पता चलेगा कि हमें इसके अंदर कितना पानी और शामिल करना है और एक थिक सा पेस्ट बना लेना है। तो चलिए मैं इसको मिक्स करती हूँ। और अगर आप लोग चाहें, मैं तो हाथ से मिक्स कर रही हूँ, आप लोग चाहें तो स्पून की मदद से कर सकते हैं, ग्लव्स पहन सकते हैं, मैं हाथों की मदद से कर रही हूँ, मुझे प्रैक्टिस है। तो ये देखिए जी, बहुत अच्छे तरीके से मैं इसको मिक्स कर लूँगी, थोड़ा-थोड़ा पानी शामिल करूँगी, मुझे थिक सा एक पेस्ट बनाना है। और पुदीने की खुशबू और ज़ीरे और साबुत धनिए की जो खुशबू होगी बहुत ही ज़बरदस्त आएगी इसके अंदर और यकीन करें बहुत ही मज़े के बनेंगे और बहुत ही जल्दी तैयार हो जाते हैं। तो इसको मैं इसी तरीके से मिक्स करूँगी और ये देखें थोड़ा-थोड़ा सा पानी शामिल करके मैंने ये पूरा लिक्विड तैयार कर लिया है। और इसके साथ ही मैं इसके अंदर वन फोर्थ बेकिंग सोडा डालूँगी और टेबल स्पून। ये देखिए अब इसको मैं स्पून की मदद से बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने एक थिक सा पेस्ट बना लिया है और इसको इस तरीके से मैं मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद मैं तकरीबन दस मिनट तक इसको रेस्ट दूँगी। तो ये देखिए बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बन जाएगी और यकीनन आप लोगों को बहुत पसंद आएगी।
ये देखिए बस बिल्कुल मेरा ये तैयार हो चुका है बेसन और पकौड़ों के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं एक पैन लूँगी या कढ़ाई, इसके अंदर मैं ऑयल मैंने गरम कर लिया है और ऑयल जो है हमें अच्छा गरम चाहिए और एक्स्ट्रा गरम नहीं चाहिए, बस इतना हो कि जब हम पकोड़े डालें तो वो ठंडा ना हो। तो बस अब मैं स्पून की मदद से या आप हाथ की मदद से जैसा दिल चाहे आप जिस तरह से डालते हैं वो पकोड़े शामिल करते जाएं। और मैं वन टेबल स्पून शामिल कर रही हूँ। तो ये देखें, ये जाने के बाद ऑयल में इनका साइज़ जो है वो बढ़ जाएगा और ये फूल जाएंगे अंदर से, बहुत ही अच्छी तरीके से ये कुक हो जाएंगे। अच्छा, मैंने जो है फ्लेम को हाई रखा हुआ है और एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है और ये इतना है कि मेरे ये जो पकौड़े हैं ये अच्छे तरीके से जब जा रहे हैं तो फ़ौरन ही ऊपर आ रहे हैं। तो ये देखें, इस तरह से मैं ये सारे शामिल कर दूंगी और तकरीबन सात से आठ मिनट का टाइम लगता है पकोड़े पूरे तैयार होने में। और जब इसमें बहुत अच्छा सा नीचे कलर आ जाएगा और मैं इसको पलट के देखूंगी कि जो मुझे कलर चाहिए वो कलर आ चुका है, तो फिर मैं इसको पलट दूंगी। तो ये देखिए जी, ज़बरदस्त से तैयार हो रहे हैं, बहुत ही जल्दी बनते हैं और बहुत ही आसान रेसिपी है। तो तकरीबन इसको तीन मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसको देखती हूँ कि इसका कलर कैसा आया है, क्योंकि ऊपर से इसके अंदर जो बबल्स बन रहे हैं देखें तो ये जो इस तरह से हो रहा है तो इसका मतलब है कि अंदर से ये बहुत अच्छी तरीके से कुक हो रहे हैं और इसके अंदर स्पंची बनेंगे और इसका जो अंदर जो जाल बनेगा तो वो मैं आपको स्टार्टिंग में दिखाया है मैंने वीडियो के अपने। बहुत ही अच्छे बनेंगे, बहुत सॉफ्ट बनेंगे। और ये देखिए जी, इस तरह से मैं इसको पलटती रहूँगी और ये देखें बहुत ही खूबसूरत इस पे कलर आ गया है। जिस पकौड़े पे कलर परफेक्ट आता रहेगा मैं
मैं उस पकौड़े को निकालती रहूँगी। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कलर आता जा रहा है और बहुत ही मज़ेदार तैयार होंगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरी रेसिपी ये वाली कैसी लगी और यकीनन दूसरी रेसिपीज़ की तरह मेरी ये रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आएगी। ये देखें बहुत ही परफेक्ट कलर आ चुका है और इसी तरीके से मैं ये सारे निकाल लेती हूँ और बाकी जो मेरा ये बैटर बचा हुआ है पकौड़ों का तो वो भी मैं इसी तरीके से फ्राई कर लूँगी। और फ्राई करने के बाद फिर आपसे मिलती हूँ और इसको डिश आउट करके आपको दिखाती हूँ कि कितने अच्छे मेरे ये पकौड़े बने। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त और तकरीबन सात से आठ मिनट इसको कुक होने में लगे हैं और ये इस तरह से तैयार हो चुके हैं।
ये देखें किस कदर खूबसूरत मेरे ये पकौड़े बन के तैयार हो चुके हैं। और इसी तरीके से मैंने एक और रेसिपी बनाई थी और वो मैंने पालक के पकौड़े बनाए थे, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी और अपनी चटपटी चटनियों का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगी, ज़रूर देखिएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वो भी बहुत मज़े के बने थे। और अब मैं इसको टेस्ट करके दिखाती हूँ आपको किस कदर स्पंजी है और अंदर तक से कुक हैं, बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे हैं। और <laughs> ये देखें जी, अब मैं इसको अपनी लाल चटनी के साथ, खट्टी मीठी उसके साथ खाऊंगी। और दुआओं में याद रखिएगा आमिर को, मुझे और मेरे मुल्क पाकिस्तान को। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।